इतना खाना खाने के बाद भी लोग मुझसे पूछते हैं कि मैं इतनी स्लिम कैसे रह पाती हूँ। तो गाइज़ वही चीज़ मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी कि आप डेली Exercise करके अपने स्टमक को स्लिम कर सकते हो। आप जितना मर्जी खा लो, लेकिन आपका पेट यहाँ से बाहर नहीं आने वाला। सबसे पहले मैं सुबह उठ के पानी पीती हूँ, एक गुनगुना ग्लास। उसके बाद बैठ जाती हूँ Exercise करने के लिए। सबसे पहले मैं ये वाले क्रंचेस करती हूँ, अपने पैर को फोल्ड करके आगे से पीछे जाना। हिप को अपने हील से टच करना है इस Exercise में and you good to go. आप इस Exercise को 40 टाइम्स कीजिए और देखिए रिजल्ट। आपके लेग्स भी स्ट्रांग हो जाएंगे, आपका स्टमक भी बहुत टाइट हो जाएगा। मुझे ब्राउनी Exercise ठीक से करने नहीं दे रहा था, लेकिन तब भी मैंने की। उसके बाद मैंने की ये स्टैंडिंग क्रंचेस। इस क्रंचेस को करना बहुत इजी है, इसको आप 20 टाइम्स कीजिए एंड देखिए रिजल्ट। उसके बाद मैं करती हूँ अपनी साइड की Exercise. एक वॉल पर आपको खड़े होना है, इतने डिस्टेंस बनाना है जितना कि आपका हाथ है। उसके बाद दोनों साइड आपको जाना है इसी तरह बिल्कुल। इससे आपकी साइड्स में बहुत फर्क दिखेगा आपको। पतली कमर के साथ साथ आपकी साइड्स भी नहीं निकलेंगी। और यहाँ पर भी देखो ब्राउनी कैसे आके मुझे परेशान कर रहा है। ये थी मेरी थर्ड Exercise. अब बात करते हैं फोर्थ Exercise की। सिंपल आपको वॉल लेना है, उस पर ऐसे करके बैठ जाना है लाइक अ चेयर। ऐसा लगना चाहिए कि आप किसी चेयर में बैठे हो, लेकिन आपके हाथ बिल्कुल स्ट्रेट होने चाहिए। इसको करते करते आप स्टमक को अंदर बाहर भी कर सकते हो, इससे भी बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। अगर उसमें आपको प्रॉब्लम हो रही है तो कोई बात नहीं, आप सीधा बैठ भी सकते हो। स्टार्टिंग में तो आप बैठना ही, लेकिन थोड़े टाइम बाद आप इनहेल एक्सहेल भी करना। फिर मैं दिखाती हूँ अपनी फिफ्थ Exercise जो कि है स्टैंडिंग। मेरी Exercise में आपको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, किसी इक्विपमेंट्स की ज़रूरत नहीं है, बस आपको वॉल की ज़रूरत है और आप रेडी हो। ये सारी Exercise आपको स्टमक अंदर करने में बहुत हेल्प करेंगी और आप फिट भी रहोगे, जैसे कि मैं रहती हूँ। बस पेट को अंदर बाहर करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर हर एक Exercise में आप कपाल भारती यूज करोगे ना, इस्तेमाल करोगे, तो आपको रिजल्ट बहुत जल्दी मिल जाएगा, ठीक मेरी तरह। पहले भी मुझे कपाल भारती करना बिल्कुल भी पसंद नहीं था, मेरे पेट में दर्द हो जाता था, लेकिन जब ये मैंने 15 दिन रेगुलर किया तब मैंने देखा इतना प्यारा रिजल्ट। आप कुछ भी जंक खाओ, आपका स्टमक हिलने वाला नहीं है वहां से। I swear मैं ये डेली करती हूँ और रिजल्ट देखती हूँ। ये थी मेरी 5-6 Exercise जो मैं डेली बेसिस पर करती हूँ और रिजल्ट आप देख ही सकते हो। फिर मैं स्टैंडिंग Exercise करती हूँ जो कि है ये। इस Exercise का करने का फायदा है आपकी स्टेबिलिटी अच्छी होती है, आपके मूवमेंट्स अच्छे होते हैं। ये भी Exercise मैं अपने डेली योगा में काउंट करती हूँ। उसके बाद नमस्ते करती हूँ पीछे से और आगे से एंड I am done. फिर मैं पीती हूँ खूब सारा पानी, मैं मेथी वाला पानी पीती हूँ, इससे स्टमक मेरा बिल्कुल क्लीन रहता है और खूब सारे बादाम खाती हूँ। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूंगी, कभी भी खड़े होके पानी नहीं पीना, हमेशा पानी बैठ के पीना है, वरना आपके घुटनों में बहुत प्रॉब्लम आ सकती है। I hope आपको मेरे ये Exercise वर्क करेंगे घर पर। मैं यही Exercise करती हूँ जब मैं ट्रैवलिंग करती हूँ। Okay guys, see you. I hope आपका अच्छा लगा हो, लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Bye bye.